नमस्ते विद्यार्थी मित्रूर। सांतिनी केतन सिक्षण मान तमारू हार्दिक स्वाकत करू जू। आजी अपने धोरान सातनी अंदर विशय हिंदी पाठ चार एना विशय आपने कथनी और करनी। कि कथनी और करनी में क्या अंतर है। मतलब कथनी क्या हूँ अने करूँ इमा सूप भेद छे। इना विशय आजी आपने समगर भाठ जूई शू। कि मानव जीवन प्रभू की अन्मोल देन है। मानव जीवन लेके मनुष्यनुचे जीवन अन्मोल कोईनी किम्मत न करी सके। ते हूँ एनू जीवन जी। सभी प्राणियों में मनुष्यको प्रभूग में विशिष्ट सक्तिया प्रदान की। बद्धाज प्राणियों इंदर मनुष्यनुचे मनलब के मानव ने प्रभूए बगवाने विशिष्ट बद्धाती अलग प्रकानी सक्तियों आपे लिजी। इसलिए वा संसार में बहुती अच्छे ढंग से जीवन पयान करता है। मगर सभी लोग हर समय सही काम नहीं करते। पर थोड़ो समय, इनके हर समय कोई सारू काम, साचा आर्थ मा कोई काम नथी करते। कई बार मनुष्य कहता कुछ हैं और करता कुछ हैं। कोई एक वक्त मनुष्य कहें चुदू और करें चुदू। कई मनुष्यों की कथनी और करनी में अंतर देखनी को मिलता है। कई मनुष्य मतलब के मालना सोनी रश्टिन इदर कथनी केवानों और करवाने अंदर भेद बतावें। इस बाबत को प्रस्तुत निबंद में उजागर किया है। इस बाबत ने प्रस्तुत निबंद के कथनी और करनी केवानों मनुष्य होए। इना विश्य आपड़ने केवा मागी चुदू। तो आज आपने जोईशू के कथनी और कनी में क्या अंतर है। इस्वर ने मनुष्य को अन्य प्राणियों से स्रेष्ट बनाया है। इसका उसे अभिमान भी होता है। इनने अभिमान पन थाई जाए। परन्तु स्वयम को गुणों की खान समझने वाला व्यक्ति कई बार ऐसे कार्य करता है। जिन्हें वह गलत बताता है। परन्तु पोता ने गुणों नो खान मतलब के पोते गुणों थी परहलों छे। इवु समझवावाला किटलिक वखते कार्य करवामा समर्थ होईची। जिन्हें वह गलत बताता है। इने ते खोटू बतावीची। कथनी और करनी में अंतर के ऐसे कई उधारम रोज देखने को मिलता है। इवा जिवननी अंदर किटला इवा उधारम। कथनी और करनी क्या होँ अने करू झेटला है बता उधारम। अपना जिवननी अंदर फर्या जोवाब मर्शिए। तो आपने जो ये वाकिस है बस्ती के बीच सरकार ने पार्क बनाने की जगा छोड़ रखी थी लेकि जहां मानसों रहता था त्यां करने थोड़ी जग्या सरकार यह नक्की करें त्यां बगी चानू निर्वान करें बरसात के मौसम में महुले के एक सज्जन को उसमें फूलो के पूदे लगाने की सूजी कि बरसात के मौसम में महुले के एक सज्जन को उसमें फूलों के पूदे लगाने की सूजी एक सारा सरस सज्जन मानस सारा मानस ने त्यां एक बरसात लेके वर्षा ना मौसम ने अंदर वर्षा ना मौसम ने अंदर इन्हें त्यां एक फूलो और पहुदे मतलब के फूल औने छोडवा लगावानी सारी भी सूजियो तू बात अच्छी थी यह बात पन सारी है थी वे कहीं से पहुदे लाए न तिये छोडवाओ बार क्यांक थी लई आवे जे कतार से उन्हें रोपा एक लाइन ने अंदर इन्हें रोपी दे जे देख तो पच्छी मां सरस्मजाना फूलो पन आवा लागिया पार्क अच्छा लगने लगा जे बगी चो तो ये सरस्मजानों देखावा सुंदर देखावा मंद्यो महुले के लोग सुब साम पार्क में टहलने लगे रवे तो मानसो जे महला ना जे सी हता सोसाइटी ना मानसो सवार आने सान जाकने आटा मारवा पन खानती थी आवा लागिया फूल सबको अच्छे लगते फूल बधाने खोब गमे पार्क में लोगों के आने जाने से उन्हें यह लगा कि लोग इन फूलों को तोड कर ले जाएंगे जो सज्जन मानसे जे फूलों जे बगीचो बना श्री बगल को तोड़नों के उन्हें नुक्षान कर उन्होंने एक तक्ति के उपर यह लिख कर टांग दिया कि फूल तोड़ना बना है तो इमान असे जे बगीचानु सब करय तो हतु इमान से सज्जन मानसे एक तक्ति मतलब कि एक तक्ति ने रんな लखिने बता वे PACी बहु पी फूलों को नहीं तोड़ता बधा लोको एवांसता अने कोई पहन मानस फूल थोड़ने अड़ता नहीं पर मजे की बात तब सामने आई जब लोगों ने तकती लगाने वाले सज्जन को बड़े सवेरे जल्दी जल्दी फूल तोड़ते देखा कि जब सर्मान Ave ने के लिए बोले पुजा के लिए तोड़ रहा हूं और जे शज्जन सवीकर ने तकती लगा याने मुझ तोड़ू छू इले सरम ने मिताव माटे कहें पुजा माटे या फुलने तोड़ू छू बीजो एक एओ किस्व विध्याति मित्रो कि बसों में लिखा होता है धुम्रपान करना निशेदें बसनी अंदर यू लखेल हुए छे कि धुम्रपान करू नहीं य एक बार यात्रा करते हुए देखा कि एक यात्री ने बीड़ी जलाई और पीने लगा और एक मुशा फरी दर्मियान एक माना से बसनी अंदर अज बीड़ी चड़ गाई उसे देखकर कंड़क्टर ने कहां भाई साब बस में बीड़ी सिग्रेट पीना मना हैं कंड़क्र पिला भाई ने टोके शे कि भाई बीडी अने सिग्रेट पीवी चालूबस मां मनाई छे उसने जलती बीडी खीड़की से बाहार फिंकवा दी तो यह पिला मान से सडकती बीडी ने बाहार फ्यकी देशे थोड़ी देर बाद कंड़क्टर ड्राइवर के कैबीन में जाकर बै तो कंड़क्टर अने ड्राइवर थोड़ी बार पशे सिग्रेट सडका वेशे ने बनने पीवा लागी एक दूसरे यात्री ने यह देखा विजा यात्री जे मुसाफर तो यह ने जूई देखा तो लिखे हुए वाक्या की तरफ इसारा करते हुए कंड़क्टर से कहने ल बसनी अंदर सिग्रेट पीवी नहीं यह लखे लुशे इस पर कंड़क्टर सिग्र बोल उठा यह वाक्या आपके लिए हैं न की हमारे लिए हैं आव वाक्या इमके मुसाफर तमारा मुसाफरों माटे से नहीं के हमारा माटे से एक व्यक्ती दुकान पर गया एक व्यक्ति छोभी जोए हो किस्व जई के एक व्यक्ति दुकानों पर जाए से स्कूटर दुकान के सामने खडा कर ही रहा था की दुकानदार बोला बजानी इंदर एक व्यक्ति दुकान नी सामे जईने पोतानों स्कूटर पार्क करेशे तरने दुकान दर क्यावा मंदेशे आप अपना स्कूटर वहां सामने वाहन रखने की स्थान पर खडा करके आईए इमके तमें तमारों स्कूटर जे वाहन नहीं आया ऊचे ते सामने कि यह वाहन उभारेवान या पार्किंग नी जीग्या आया थे त्यां जने तमें मुकीने आओ सज्जन ने कहा मुझे ज्यादा समय तक थोड़े ही रुकना है जे माहना साविवे तो यह नहीं कि मारे थोड़ोज समय थोड़ोज उभो रहें हूं निकड़ी जैस मैं तो सा दुकान दार बोला पर दुकान के सामने बीच सड़क पर स्कूटर खड़ा रखना कोई ठीक बात नहीं इमके तम्हें दुकान नी सामें बजार वच्चे इमके स्कूटर उपूरा खू यह तमारी वात योग्य न थी सड़्जन ने सकूटर वाहन खड़ा करने के स्थान पर ले जाकर खड़ा किया लेकल और वापस आकर पच्ची पाँच्व आवी ने सामान खरीदवा मन दे इतने में स्कूटर लेकर दुकान पर एक लड़का आया इतला माज ये स्कूटर लेने एक छोकरों तेहाँ आवेशे स्कूटर दुकान के सामने खड़ा करके वह दुकान के अंदर चला गया दुकान ने सामेज स्कूटर पार्क करी अन्य अंदर जतोरेश इस पर सज्जन ने दुकान दार से कहा आपने इसे मना नहीं किया यह मानस दुकान दानने केछे के तमया छोक्रा नहीं के मना नपारी वह बोला यह तो मेरा बेटा है हाथ वे कि मारो छोकरोश कुछ लोग ऐसी भी होते हैं जो आदर्स की बात बाते करते लेकिन जब उन्हें अपना ना पड़े तो आदर्स बोल जाते हैं लेकिन कुछ लोग ऐसे होते कि आदर्श की बात आये तो वह भूल जाते एक दीन एक सजन के घर उनके मित्र मिलने आये दोनों मित्र बात्चित में मगन थे कि किसी ने दर्वाजा खट खटाय उन्होंने खीडकी में से जाक कर देखा बाहर मकान मालिक खड़ा था जो पिछले चार माना का किराया मांगने बार बार आता रहता था ले मित्रो हता घर नी अंदर वाद्चीत कर रहता यह मां बार थी कोकी दर्वा खखड़ायो आनने बारी मां जाहिये मकान मं烨 मित्र हतो इस जूवे शे तो मकान मालिक घटो rikt कर दया,. उन्होंने अपने बच्चे को समझा कर बाहर भेजा जे बित्र हतो इन्हें पुताना छोक्रा ने समझा वी ने बाहर मुखले शे जब बच्चा बाहर गया तो मकान मालिक ने उससे कहा तुम्हारे पिता जी से कहो कि मैं मकान का किराया लेने आया हूं जारे छोक्रों बाहर जाए शे तारे मकान मालिक ने कहे शे कि जा तारा पिता जी ने कहे कि हो मकान नू भालू लेवा माठे आयो जो बच्चे ने तपाक से जवाब दिया बच्चा तरतत जवाब आपयो कि पिता जी ने कहा हैं कि वे घर पर नहीं हैं कि मारा पिता जी यू क कि तुछे के घर नी अंदर नथी बच्चे की बात सुनकर मकान मालिक हसने लगा मकान मालिक अस्वा लागे छे वारक नी वाद सामधी ने के इना पीता जी जाओ समझावे छे के के इना पीता जी घरमा नथी आम समझीने मकान मालिक अस्वा लागे छे घर में बैठे मित्र के चहरे पर भी मुश्कान आ गई अना अंदर जे बैठेलों मित्रह तो एपन असे छी जिसे देखकर वे सज्जन पानी-पानी हो गया जेनों मित्रह तो एपानी-पानी मतलब कि लज्जित थाई जाए छे कि आशुक में खोटू करिये उमकी एक सज्जन ने अपने पोते को यह शिखाया था कि हमें कभी किसी काम को गलत धंग से नहीं करना चाहिए सदा अपनी बारी की प्रतिक्षा करने चाहिए एक मनुष्य पोता ना पुत्र ने यह शिखाय लोग कि आपना धंग गलत लिके कोई पन खराब रस्ते थी काम न करूँ जोई सदा अपने कि हमेशा अपने वारी आवे इनी रा जोवी पड़े एक तिन की बात है वे जब जल बिजली की बील जमा कराने गए एक दीवसनी वात हती कि एक वकत जल बिजली लेके विजली थी जर पानी आवेशे इनू बील भर्वा माटे जाएशे साथ में उनका आट वर्षिय पोता भी था इदादा अने इनो वाट वर्ष नो पवत्र पन इनी साथे हतो बील जमा कराने वाले की लंबी कतार देखकर वे कोई उपायस होतने लगें बील जमा करा बील भर्वा वाला बद्धा मानसों नी लांबी लाइन जोई अने कहीं वीचारे जे उन्होंने खड़े हुए लोगों को ध्यान से देखा आगे ही एक परिचीत व्यक्ति खड़ा दिखाए दिया अने पहली ज लाइन नी अंदर उभेलो मानस इमने को उड़की तो इमने जोई वे तुरंद उसके पास गए और बोले इतरत इनी पासे जाई आने कहवा लागे जी बेटा ये बील तुम घर पर ही भुलाए भुली ने आयो लो इसको भी जमा करा दो लो आने पन तुम के जमा इंके तुम इने भरी काट वह व्यक्ति कुछ बोले उससे पहले ही बील वह रासी उसके हाथ में थमा दी और एक तरफ जाकर खड़े हो गए पोता बार बार कहने लगा दादा जी लाइन में लगे न उसकी बात सुनका लोग हसने लगे कई लोग ऐसे होते हैं जो आदर्स की बात तो तो करते हैं पर उन्हें अपनाते नहीं इस प्रकार का आचरन अच्छा नहीं आ प्रकानों व्यवार सारो नक्यवाए ऐसा आचरन करने वालों को कभी सन्मान नहीं मिलता एवा व्यवार करवान कोई दिवा सन्मान मरतू नती पद मरतू नती वे असी के पात्र बनते हैं यह असी ना पात्र अज बने छे इसलिए हमें कथनी और करनी में सदेव समानता रखनी चाहिए यह एतला माटेज गयवा माईऊ छे के कतनी जे कयाओ अने करू एस बद वदु समान हौँ जी जिव कईये तेव करू चोई एस समान राखू चोई हो कतनी करनी एक समान जग में मिलता तब सन्मान कतनी अने करनी ने तारे जगत ने अंदर आपड़नाने सन्मान मलें चे सब्धाइफ तो मुहावरे गुणों की खान बहुत गुणी पानी पानी हो जाना बहुत लज्जित हो जाना तो विद्यार्थी मित्रो आपड़े अभ्यास नो जी वीडियो छे ए आवता पचिना नेक्स प्रियेट नी अंदर आपड़े अभ्यास जुईशू